हेलो दोस्तों, हमारी किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं प्याज, हरी मिर्च और धनिए की क्रिस्पी क्रिस्पी पकौड़ियाँ, जो कि हम सुबह की चाय के साथ और शाम की चाय के साथ इनका आनंद लेकर मौसम का मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने आठ दस प्याज को लंबे शेप में कट किया है और अब हम यहाँ पर इसमें 250 ग्राम बेसन ऐड करेंगे और यहाँ पर 8 से 10 बारीक कट की हुई हरी मिर्चियाँ और बारीक कट किया हुआ धनिया। और यहाँ पर हमने नमक स्वाद अनुसार डालना है और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच अजवाइन और अब इन सबको स्पून से अच्छे से मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद में फ्रेंड यहाँ पर हम को जो पानी डालना है थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जिससे हमारा जो पकौड़ी का बैटर है वो ज़्यादा पतला ना हो जाए। तो हम थोड़ा थोड़ा पानी करके और स्पून से इसको लगातार हिलाते रहेंगे और ज़रूरत पड़ने पर और पानी ऐड करेंगे। तो इस तरीके से पानी और बेसन की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की दिखेगी। ये देखिए तो हमारा जो पकौड़ी बनाने का बैटर है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो हमारा पकौड़ी बनाने का बैटर तैयार हो चुका है। अब हमने कढ़ाई में ऑयल को अच्छी तरीके से गरम कर लिया है। अब हम एक स्पून से अपनी जो पकौड़ियाँ हैं, जितने बड़े आकार की आप पकौड़ी बनाना चाहते हैं, उतने बड़े आकार की पकौड़ी आप स्पून से ऑयल में डाल सकते हैं। हैं एक ओर से पकौड़ी अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद हम करछली से उसको पलट के दूसरी ओर से भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, हमारी जो पकौड़ियाँ हैं वो दोनों ही ओर से कितनी क्रिस्पी फ्राई हो चुकी हैं और ये सर्व के लिए तैयार हैं। तो हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और टमाटर सॉस और दही तड़का के साथ एंजॉय करते हैं, सर्व करते हैं। तो आपको जब भी सुबह या शाम नाश्ते का मन करे और वैसे आप इन पकौड़ियों को चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। मैं तो यहाँ टमाटर सॉस और दही तड़का के साथ पकौड़ियों को एंजॉय
एंजॉय कर रही हूँ। आप भी इनको चाय या फिर टमाटर सॉस, green chilli sauce के साथ एंजॉय कीजिए। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।